हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Sets इन मैथमेटिक्स के इस वीडियो में। तो Sets क्या होता है मैथमेटिक्स की टर्म में, अपन इसको डेफिनेशन समझेंगे, एग्जांपल लेकर डिटेल में समझेंगे। इसके बाद देखेंगे कि रिप्रेजेंटेशन कैसे करते हैं, इसको डिफाइन कैसे करते हैं, पावर सेट क्या होता है, वेन डायग्राम बनाएंगे, उसमें समझेंगे कि सेट सबसेट क्या होते हैं। तो सबसे पहले अपन एकदम बेसिक डेफिनेशन पे जाने से पहले समझ लेते हैं कि सेट होता क्या है। आपने देखा होगा घर में आप बोलते हैं कि आपको बर्तनों का सेट बनाना है या कोई भी एक कंट्री है उसका सेट बनाना है, तो क्या होता है, मतलब सिमिलर टाइप के आइटम जिनको कि एक सेट में रिप्रेजेंट करना है। जैसे कंट्री की बात करूं मैं तो मैं मल्टीपल रहेगा, इंडिया, नेपाल, पाकिस्तान, जितनी भी कंट्री रहेगी उनको अपन रिप्रेजेंट, रिप्रेजेंट करेंगे एक कंट्री से। तो मैं कंट्री का एक नाम दे दूंगा, हमेशा कैपिटल में डिफाइन करते हैं। मैं बोलता हूं कि एक सेट है ए एंड इनके अंदर मेरी रहेंगी कंट्रीज, यहाँ पर रहेगा मेरा इंडिया, पाकिस्तान, ऐसी डिफरेंट डिफरेंट मल्टीपल कंट्री रहेंगी। तो इन जो कंट्रियों को बनेगा इसको अपन कहलाता क्या कहते हैं, मैथमेटिक्स की टर्म में सेट कहते हैं। तो एक्चुअल डेफिनेशन समझते हैं एंड एग्जांपल लेंगे तो और क्लियर होगा। तो क्या है, ये set of collection of well defined distinct object और एलिमेंट। तो जो क्या अंदर की जो है ये क्या कहलाते हैं, मेरे एलिमेंट कहलाते हैं, एंड इनका जो ग्रुप कहलाता है वो कहलाता है मेरा सेट। तो the element that make up set can be any kind of things. तो जो जो सेट बना रहा है, जैसे मैंने एक इंडिया का ऐसा एग्जांपल लिया, ऐसा कुछ भी हो सकता है। क्या क्या हो सकता है, क्या होता है, प्यूपिल, लेटर्स ऑफ अल्फाबेट, कोई भी अल्फाबेट हो सकते हैं मेरे ए बी सी इस तरह का एक रहेगा। नंबर्स हो सकते हैं वन टू थ्री सेट के अंदर। ज्योमेट्रिक शेप हो सकते हैं ट्राइंगल, रेक्टेंगल, इस तरह के। Variables of even other sets. तो ऐसा काफी सारी जो भी है इनका जो जिसको अपन एक सेट में डिफाइन कर पाए वो सेट के अंदर आ सकती हैं। तो let's a non empty set if x, क्या बोल रहा है अपन इसको किस तरह डिफाइन कर रहा है कि मैं बोल रहा हूं कि इफ एक्स एक स्मॉल एक्स है is an element of A, मतलब क्या है, मेरा एक सेट है ए एंड उसके अंदर कोई एक वैल्यू एक्स है, तो उसको किस डिफेंस से डिफाइन करते हैं, then we write x belong to A. मतलब यहाँ पे क्या बोल रहा है कि मेरे पास यहाँ पे है A B C X Y Z, यहाँ पे एक्स देखिए इसके अंदर है, तो इसको रिप्रेजेंट करने के लिए बोलते हैं एक्स बिलोंग टू ए, मतलब एक्स इसको बिलोंग कर रहा है, इसके अंदर है। तो इस तरह से अपन डिफाइन करते हैं सेट। तो write x in element of A और एक्स बिलोंग टू ए, तो ये दोनों टर्म आप यूज कर सकते हैं कि एक्स एलिमेंट है उसके अंदर का या उसको बिलोंग कर रहा है। तो एक सिंपल एग्जांपल लें कि यदि मैं बोल रहा हूं कि मेरे पास एक सेट है ए, मैं बोल रहा हूं उसको set of all number between one to seven, मतलब वन और सेवन के बीच के जो भी नंबर है वो उनका एक सेट है। तो क्या बनेगा, सेट को हमेशा आप रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल लेटर्स है, तो ए कैपिटल बी इस तरह से कोई भी कैपिटल, उसके जो अंदर के एलिमेंट रहेंगे वो मोस्टली अपन स्मॉल लेटर से रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने लिखा हुआ है। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, इसके अंदर बोल रहा है कि बिटवीन वन टू सेवन, मतलब वन एंड सेवन को इंक्लूड नहीं किया है, तो क्या क्या एलिमेंट हो सकते हैं, two three four five and six, ये इसके एलिमेंट रहेंगे। तो मैं लिखूंगा क्या, टू बिलोंग टू ए, इस तरह से थ्री बिलोंग टू ए, इस तरह से मैं लिख सकता हूँ कि इनके जो एलिमेंट है वो इसको बिलोंग कर रहा है ए। यदि मुझे ये तो लिखा कि मैंने बिलोंग कर रहा हूँ, उसके लिए मैं इस तरह से लिखता हूँ कि एक्स बिलोंग टू ए। यदि डज नॉट बिलोंग टू, मैं बोल रहा हूँ कि एट यहाँ के इसके अंदर नहीं है, तो इसको क्या लिखते हैं, डज नॉट बिलोंग टू का साइन इसकी तरह कट हो जाएगा, बिलोंग टू ए। यहाँ पे X does not belong to A, मतलब जो एलिमेंट उसके अंदर नहीं है उसको अपन इस तरह से लिखते हैं। ये सेम सिंबल रहेगा लेकिन उसमें एक कट लग जाता है। ठीक है, ये तो एकदम सिंपल डेफिनेशन हो गई कि क्या है Sets. सेट की डेफिनेशन समझिए, अब समझते हैं कि इसको रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, दिखाते कैसे हैं। तो क्या है, सबसे पहले इसके लिए दो मेथड है। पहले नंबर का है लिस्टनिंग, मतलब इसकी लिस्ट बना के आप कैसे डिफाइन कर सकते हैं, listing method. And second number का होता है सेट बिल्डर मेथड, जो अपन ने अभी देखा है एग्जाम्पल में। तो सेट क्या है, set builder method and listing method. तो लिस्टनिंग का क्या होता है डेफिनेशन, वो समझ लेते हैं। तो इसमें क्या होता है, मैं डेफिनेशन लिख नहीं रहा हूं, लेकिन जो भी एलिमेंट रहेंगे वो क्या एक ब्रैकेट के अंदर लिखते हैं इस तरह से, and separated by comma, by comma. क्या है, क्या बोल रहा है कि इसके अंदर कोई भी एलिमेंट रहेंगे, जैसे अपने एग्जाम्पल में था कि टू थ्री फोर फाइव, इसको क्या सेपरेट कैसे कर रहे थे, कामा से सेपरेट करते जा रहे थे। तो ये कौन सी मेरी मेथड हो गई, लिस्टनिंग मेथड। तो एक एग्जांपल ले तो क्या होगा मेरा कि मेरा एक सेट है ए एंड उसको डिफाइन कर रहा हूं मैं टू थ्री फोर फाइव, तो ये कहलाती है मेरी क्या, लिस्टनिंग मेथड। सेकंड नंबर का आता है, अपन बोल रहे हैं सेट बिल्डर मेथड। तो सेट बिल्डर मेथड में क्या रहेगा, in this method instead of listing all element, मतलब जो ऑल एलिमेंट है उनको दिखाने की अपन पूरा कंप्लीट लिखने की बात, क्योंकि ये तो स्मॉल है मेरा, यदि टू से हंड्रेड तक लिखना रहेगा तो क्या मुझे टू से यहाँ पे हंड्रेड तक लिखना रहेगा, तो उसको अपन किस तरह से डिफाइन करते हैं एक सिंबल के साथ, कि मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ कि ए जो अपन बोल रहे थे एक्स बिलोंग टू, जैसे two belong to A, three belong to A, four belong to A, तो इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। तो क्या होता है, सेट, अपन एक सेट बना देंगे एंड बिल्डर मेथड उसका बिल्डिंग उसकी तरह लिख देंगे। तो क्या लिख रहे हैं अपन कि मेरा x है बिलोंग कर रहा है एक सेट के अंदर, उसको अपन किससे रिप्रेजेंट करते हैं, पी एक्स है, इस तरह से। मतलब मेरा एक जो पी एक्स रहेगा, ये पी एक्स की वैल्यू क्या है, यहाँ पे पी एक्स एक सेट है ए, यहाँ पे टू थ्री फोर फाइव इस तरह से है, जिसको अपन इस तरह से लिख रहे हैं पी एक्स। या क्या लिख सकते हैं, कई लोग इस तरह से भी लिखते हैं एक्स, यहाँ पे एक इसको सेपरेट करेंगे एंड पी एक्स। तो इसका भी एक एग्जांपल ले लें सिंपल कि मेरा एक एग्जांपल है कि मैं बोल रहा हूँ कि द सेट एक लिस्टिंग सेट है ए इक्वल टू जहाँ पे हो रहा है मेरा वन टू थ्री अप टू कहाँ एट तक। तो इसको किस तरह से लिख सकते हैं, इसके मल्टीपल ऑप्शन हो सकते हैं कि आपको हो सकता है कि आप less than and equal to में लिखें, आप लिखें कि जीरो से ग्रेटर है लेकिन नाइन से लेस है, या आप लिखें क्या है is written is set builder form. क्या होगा मेरा सेट बिल्डर फॉर्म कि मैं बोल रहा हूं कि मेरा एक ए है एंड जहां पे कि मेरा एक्स बिलोंग कर रहा है एन, क्या मेरे न्यूमेरिक नंबर एंड इसके अलावा क्या है, न्यूमेरिक तो मेरा वन से लेकर हंड्रेड थाउजेंड लैक्स तक हो सकते हैं, लेकिन मेरी ये कंडीशन दी हुई है एट कि एट से क्या हो, छोटे हो, जहां पे कि जो x की वैल्यू है छोटा हो या बराबर हो एट के, इस तरह से लिख सकता हूं। और भी कई तरह से लिख सकते हैं। इसकी जगह मैं क्या लिख सकता हूं कि मेरा जो x है वो क्या हो, ग्रेटर देन जीरो हो and x less than nine हो, इस तरह से भी लिख सकते हैं। काफी ऑप्शन है, इसको आप अलग तरह से, लेकिन सबसे ज्यादा छोटा से छोटा जो फॉर्म हो उस तरह से अपने को रिफाइन करना चाहिए। तो ये क्या हो गई मेरी सेट बिल्डर मेथड। तो हर तरह की जो कंडीशन रहेंगी, जैसे मेरे इवन नंबर का रहेगा, जैसे यहाँ पे टू फोर सिक्स, तो आप इवन के लिए बना सकते हैं। ऑड का रहेगा वन थ्री फाइव, तो आपको एक्स बिलोंग टू यहाँ पे नंबर एंड ये इवन नंबर के साथ या ऑड नंबर के साथ। सेट कई प्रकार के हो सकते हैं। तो representation of set in mathematics, तो कितने प्रकार के सेट, अभी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टेन टाइप के सेट हैं मैं वो लिए हैं। अपन क्या करेंगे, इनके एक एक एग्जांपल लेंगे एंड इनको समझते जाएंगे। तो अपन एक एक लेते जाते हैं एंड समझते हैं। सबसे पहले आता है एम्प्टी सेट। से मालूम चल रहा है एम्प्टी सेट और नल सेट मतलब क्या है, उसके अंदर कोई भी एलिमेंट नहीं है, एम्प्टी है। तो क्या होता है अ सेट, मैं सबकी डेफिनेशन नहीं लिखूंगा, बोलते जाऊंगा, सिर्फ अपने एग्जांपल लेकर समझते जाएंगे, क्योंकि ये आप बुक से भी देख सकते हैं। अ सेट क्या बोल रहा है, विच हैज नो एलिमेंट। तो सिंपल है कि मेरा एम्प्टी है, मतलब जो मेरा जो सेट है इसके अंदर एक भी एलिमेंट नहीं है, एम्प्टी है यहाँ पे। तो इसको किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, एक तो इस तरह का एक सिंबल रहता है, इस तरह से जीरो रहेगा, कट रहेगा, इसको अपन एम्प्टी सिंबल बोलते हैं, एम्प्टी सेट बोलते हैं। और जैसे अपन ने यहाँ डिफाइन किया कि मेरा एक सेट ए है जो कि एम्प्टी है, जिसके अंदर कोई भी वैल्यू नहीं है। तो एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं, तो अपन एक दो एग्जाम्पल लेके देखते हैं। तो सबसे पहले ए नंबर का मैं बोल रहा हूँ कि मेरा एक ए कैपिटल, जहाँ पे क्या रहेगा, सेट ऑल द नंबर्स, जो नंबर्स ऑल ऑड नंबर, अपन ऐसा बोल लेते ऑड नंबर, अपने को क्या बोल रहा है, odd number divisible by by two. अपना जो ऑड की डेफिनेशन ही है, यदि वो टू से डिवाइड हो जाए तो वो ऑड नंबर नहीं रहेगा। मतलब मेरे पास क्या है, सेट के अंदर एक भी एलिमेंट नहीं है। तो क्या बोल रहा है, set all odd numbers divisible by two, मतलब जो मेरा टू से डिवाइड वो ऑब्वियसली मेरा ऑड नंबर नहीं रहेगा। तो ये क्या रहेगा, हमेशा एम्प्टी सेट रहेगा। सेकंड डेफिनेशन, कोई भी एक नंबर ले लें कि मैं बोल रहा हूँ कि एक बी है, हमेशा कैपिटल लेटर से डिफाइन करते हैं, जहां पे कि x की बात कर रहा हूं, जो कि x मेरा एक न्यूमेरिक नंबर है एंड बिलोंग टू क्या है कि मेरा फाइव से ग्रेटर है यहाँ पे एंड सिक्स से लेस है। मतलब फाइव एंड सिक्स के बीच में कोई भी नहीं, जैसा मेरा फाइव से सेवन रहता तो यहाँ पे सिक्स नंबर आ जाता, तो एम्प्टी नहीं रहता। लेकिन इस कंडीशन में क्या है, मैं न्यूमेरिक की बात कर रहा हूँ, डेसिमल आ सकते हैं लेकिन नंबर नहीं रहेगा। मतलब जब भी मेरा बी है हमेशा भी मेरा एम्प्टी रहने वाला है। तो इसको क्या बोलते हैं अपन, एम्प्टी सेट। सेकंड नंबर का देखिए क्या बोल रहा है, सिंगलेशन सेट, जिसमें देखिए हमेशा वर्ड से ही समझ में आ रहा है कि सिंगलेशन मतलब सिंगल की बात कर रहा है, सिंगल एलिमेंट। मतलब हमेशा जो सेट रहेगा उसके अंदर आपको क्या रहेगा, सिंगल एलिमेंट रहेगा। तो a set which have only one element, a set which have only one element, मतलब जो सेट बना रहा है हमेशा उसके अंदर एक रहेगा। एक एग्जांपल ले लें कि मेरा ए नंबर पे set of even prime number, set of even prime number, मतलब इसका क्या रहेगा आपका, हमेशा इवन प्राइम नंबर एक रहेगा। या दूसरा स्क्वायर की बात करें, यदि मैं एक सेट बनाऊं जहां पे कि x है जो कि इक्वल टू एक्स स्क्वायर है एंड लेस देन क्या है मेरा जीरो, तो जो x है वो बिलोंग कर रहा है मेरा रियल नंबर के लिए, तो x की वैल्यू क्या रहेगा मेरा, कुछ भी रहेगा, टू का स्क्वायर फोर आएगा, थ्री का नाइन आएगा। तो ये जो वैल्यू रहेगी, ये वैल्यू हमेशा आपकी क्या रहने वाली है, जो फंक्शन में जो भी वैल्यू यहाँ पर रहेगा उसका सिंगल वैल्यू मिलने वाली है, सिंगल वैल्यू। तो इसको क्या बोलते हैं, सिंगलेशन सेट। थर्ड नंबर का आता है अपना फाइनाइट एंड इसका एक अपोजिट रहता है इनफाइनाइट। तो सबसे पहले अपन समझते हैं फाइनाइट। तो डेफिनेशन से समझ में आ रहा है कि एक मेरी फिक्स रहेगा, जो भी एक सेट है, एग्जाम्पल लेता हूँ मैं, डेफिनेशन नहीं लिख रहा हूँ, कि एग्जाम्पल है जो कि मेरा एक सेट ए है जहाँ पे वैल्यूज ए बी सी डी, तो हमेशा मुझे फिक्स है कि इसके अंदर कौन सी ये फोर वैल्यू है, मतलब डिफाइन है, फाइनाइट है।
तो मेरे पास फोर फिक्स वैल्यू है। इसी प्रकार से एक सेट बनाता हूँ नंबर के लिए मैं one two three four five, मुझे मालूम है इस सेट के अंदर फाइव एलिमेंट है, हमेशा फिक्स है। तो इसको क्या बोलता हूँ मैं, फाइनाइट सेट। इसका अपोजिट होता है इनफाइनाइट सेट, जहाँ पे मुझे नंबर ऑफ एलिमेंट उसके मालूम नहीं रहेंगे। फाइनाइट, फाइनाइट का जैसा अपोजिट हो गया। तो फाइनाइट में क्या बोल रहे थे अपन, एलिमेंट यहाँ से कर रहे थे कि A B C and D, ये मेरे पास फिक्स थे, लेकिन यहाँ पे मुझे मालूम नहीं है। तो मैं क्या करता हूँ, इस तरह से डॉट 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 इस तरह से लिखता हूँ। तो यहाँ पे मुझे नहीं मालूम है कि ये कहाँ तक जाने वाला है, मेरा C D E F G H N फिर रिपीट होने वाला है, उसकी डिटेल मेरे पास नहीं है। तो इसको क्या बोलते हैं, इनफाइनाइट सेट। या दूसरा मैं बोल सकता हूँ कि मेरे पास प्राइम नंबर का एक सेट है। एक एग्जांपल अदर लें कि मेरे पास एक बी है जो कि जहाँ पे B is a all prime number set. तो क्या हो जाएगा मेरा, यहाँ से स्टार्ट होगा two three five seven eleven thirteen and so on so on, ये कंटिन्यू चलते रहेगा। यहाँ पर डॉट डॉट मेरा डिफाइन करता है कि मेरे पास ये फिक्स नहीं है, ये इनफाइनाइट सेट है। इसके बाद वेरी इंपॉर्टेंट आता है सबसेट एंड सुपरसेट। यहाँ पे अपन दो चीज़ की बात कर रहे हैं, एक सबसेट की बात कर रहे हैं एंड एक सुपरसेट की बात कर रहे हैं। तो जो सबसेट का अपोजिट रहेगा वो सुपरसेट रहेगा। तो क्या रहेगा, एक एग्जांपल लें कि सबसेट मतलब मेरे को क्या कंपेयर करना पड़ेगा कि मैं जब भी कंपेयर करता हूँ सुपरसेट या सबसेट है तो मुझे टू Sets चाहिए। तो यहाँ पे मैं मान लेता हूँ कि एक एग्जांपल में एक ए है जहाँ पे मेरे पास नंबर है वन टू थ्री, एक ए सेट बन गया है। एक दूसरा सेट है मेरे पास बी जहाँ पे सिमिलर टाइप के नंबर आएंगे वन टू थ्री फोर फाइव। अभी देखिए यहाँ पे कितने तीन एलिमेंट है, यहाँ पे कितने मेरे फाइव एलिमेंट है। तो मेरा क्या कहलाएगा, जो ए है वो सबसेट ऑफ बी, क्योंकि इसके सारे एलिमेंट इसके अंदर हैं। यहाँ पे देखिए वन टू थ्री, मतलब ये क्या है, इसका एक तरह से चाइल्ड हुआ, इसके सारे सबसेट यहाँ पे। तो सबसेट को किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं आप, इस तरह से सिंबल रहता है एंड एक माइनस वाला ए। तो इसको क्या पढ़ते हैं, A is subset of B, मतलब ए के जितने भी एलिमेंट है वो हंड्रेड परसेंट आपको बी में रहेंगे। तो इस कंडीशन को क्या बोलते हैं, ए को क्या बोल रहा है, ये अपना क्या हो गया सबसेट, लेकिन बी क्या हो गया सुपरसेट। मतलब इसमें ए के सारे एलिमेंट तो रहेंगे ही, उसके अलावा एक्स्ट्रा रहेंगे। तो ये क्या हो गया, इसका सुपरसेट हो गया। तो एक एग्जांपल लें कि मैं बोल रहा हूं कि मेरा एक एक्स है, एक एलिमेंट जो कि बिलोंग कर रहा है ए को, एंड same x element belong to B, तो क्या हो गया, देन मेरा A is subset of B। यदि इसका opposite x belong to A and x does not belong to, does not का अपना सिंबल देखा अभी, मतलब जो x है यहाँ पे अवेलेबल है A के अंदर, B के अंदर नहीं है, मतलब इसको क्या हो गया है, ये इसका सबसेट नहीं है। तो इसको किस तरह से लिखते हैं, हमेशा इस तरह का ये लिखते हैं एंड इसको कट लगा देंगे इसी की तरह सेम ऐसे डज नॉट बिलोंग टू, तो does not subset of B and B not does not sub superset of A, तो ये इसका अपोजिट होता है। तो क्या होगा, जितने भी एलिमेंट है वो बी के अंदर रहेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड काफी क्वेश्चन आते हैं। इसके बाद आता है सिक्स नंबर पे इक्वलेंट सेट। नंबर का अपन देखते हैं इक्वलेंट सेट। ये देखिए कंफ्यूजिंग, कंफ्यूज मत होइएगा कि equivalent and equal set. Equivalent मतलब जो एलिमेंट रहेंगे वो same same number of element रहेंगे। इक्वल सेट में हमेशा सेम नंबर भी रहेंगे, मतलब जो ए में है वो ही बी में भी रहेंगे। तो एक एग्जांपल लेंगे तो और क्लियर होगा। तो इक्वलेंट सेट क्या बोल रहा है कि अपन एग्जांपल लेके समझते हैं कि मेरा इफ एक है ए सेट जहां पे एलिमेंट है कितने, वन टू थ्री, एंड एक बी सेट है जहां पे है मेरे थ्री, मैं भी अलग लेता हूं तो कंफ्यूज नहीं होगे, फोर फाइव सिक्स। यहाँ पे कितने एलिमेंट है, वन टू थ्री। तो जो इसके अंदर कितने हैं, तीन एलिमेंट है, एंड बी के अंदर भी कितने हैं, तीन, वन टू थ्री। तो इस तरह के जो नंबर ऑफ एलिमेंट रहते हैं उस कंडीशन में अपन बोलते हैं इक्विवेलेंट सेट। तो क्या होगा, इसको इस तरह से लिखते हैं, A and B are equivalent set, equivalent set. यदि मेरा यहां पर रहता है ए वन टू एंड बी में रहता वन टू थ्री, यहां पे क्या होता है टू नॉट इक्वल टू थ्री, मतलब इसकी लेंथ टू है इसकी थ्री है, तो ये मेरा इक्विवेलेंट सेट नहीं रहता। अभी इसके अपोजिट समझते हैं इक्वल सेट। इक्वल सेट में क्या रहेगा कि इसके अंदर की जो एलिमेंट है वो भी एग्जैक्टली सेम रहेंगे। तो यदि मैं क्या बोल रहा हूं कि मेरा, यदि मैं सिंबल में लिखूं सिंबॉलिकली कि मेरा x belong to A and x belong to B हमेशा इस कंडीशन में, and opposite x belong to B, तो हमेशा जो x है वो हमेशा बिलोंग रहेगा A के, A के अंदर भी। तो एक कहीं इसको अपन एग्जांपल में लें तो मैं क्या बोल रहा हूँ, A इक्वल टू है मेरा वन टू थ्री। एक सेट है A जहां पे क्या है वन है टू है एंड थ्री है। एक दूसरा सेट है जहां पर भी मेरा वन टू थ्री है, लेकिन मैं इसको क्या इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकता हूं कि मेरा एक x है जो कि x बिलोंग कर रहा है एक न्यूमेरिक नंबर को, जहां पे x क्या होगा वन टू थ्री, मतलब क्या लिख सकते हैं अपन x less than equal to three. इसका क्या हुआ, इसका सेम मीनिंग यही है एक्चुअली वन टू थ्री। तो मेरा जो b है एंड a है हमेशा सेम है, मतलब मेरे क्या है, इक्वल सेट है। तो इसको अपन क्या बोलते हैं, इक्वल सेट। अभी आता है अपना प्रॉपर सबसेट। सबसेट देखा हुआ था, लेकिन अभी अपन काय की बात कर रहे हैं, प्रॉपर सबसेट की बात कर रहे हैं। तो प्रॉपर सबसेट की डेफिनेशन क्या रहती है, सिंपल डेफिनेशन लिखते हैं। तो क्या होगा कि if each element, if each element of एक सेट ए के लिए A is in set B, मतलब एक सेट बी के अंदर रहेगा लेकिन उसमें से एक एलिमेंट रहेगा, एक एलिमेंट उसके अंदर नहीं रहेगा, तो क्या होगा, but B has at least one one element which is not in A. तो इस कंडीशन में क्या कहलाता है मेरा प्रॉपर सबसेट। एक एग्जांपल लेते हैं कि मेरा एक नंबर है, न्यूमेरिक नंबर है। इफ मैं बोलता हूं कि यहाँ पे है वन टू थ्री फोर आगे भी सारे, एंड दूसरा मेरा सबसेट है एक आई, मतलब मेरा क्या रहेगा, सारे नंबर यहाँ पे minus three minus two minus one including zero one two three, ये कंप्लीट सुपर सेट है यहाँ पे। मतलब ये जो सारे एलिमेंट है इसके अंदर रहेगा, लेकिन एटलीस्ट वन की बात कर रहा है, मतलब एक माइनस वन नहीं रहेगा, माइनस टू नहीं रहेगा, मतलब मेरा जो एन है वो क्या है, मेरा प्रॉपर सबसेट ऑफ आई। यदि एक दूसरा एग्जांपल लें कि मेरा एक नंबर है यहाँ पे ए, यहाँ पे है वन टू थ्री एंड मेरा बी है वन एंड टू, मतलब मेरा क्या है, जो बी है वो प्रॉपर सबसेट ऑफ ए, मतलब एटलीस्ट वन एलिमेंट, तो एक जो थ्री है वो बी के अंदर एलिमेंट एग्जिस्ट नहीं है, तो इसको क्या बोलते हैं अपन, proper subset. Comparability set, comparatively means compare की बात कर रहा है, मतलब अपने को एक से ज़्यादा सेट रहेंगे। तो एग्जाम्पल लें कि मेरे पास एक सेट है ए है, जहां पे मेरे पास एलिमेंट है वन टू एंड थ्री। एक और सेट है बी, जहां पे मेरे पास एलिमेंट है one two four and six, and एक सी है जिसके अंदर मेरे पास है वन टू एंड फोर। यदि आप गौर से देखेंगे तो ए के अंदर क्या है वन टू थ्री, लेकिन यहाँ पे one two three three missing है, थ्री नहीं है इसके अंदर। यहाँ पे क्या है वन टू फोर एंड इसके अंदर भी वन टू फोर एग्जिस्ट है। तो क्या है, तो अपन क्या बोल रहे हैं कि मेरा जो ए है वो डेफिनेशन समझते हैं, तो क्या होगा मेरा two sets A and B are comparable.
इफ कब रहेंगे, if either A subset of B और बी सबसेट ऑफ ए और ए इक्वल टू बी। ये तीन कंडीशन हो सकती है कि मेरे जो ए के एलिमेंट है या तो वो बी के सबसेट हो या अपोजिट हो कि मेरा जो बी है उसके एलिमेंट ए के अंदर हो, या थर्ड कंडीशन कि दोनों इक्वल हो। इसमें भी वन टू थ्री, यहाँ पे भी वन टू थ्री, मतलब ये इसके सारे एलिमेंट इसके अंदर है, इसके इसके। तो इस वाले एग्जांपल में देखते हैं कि क्या क्या है अपना। तो अपन ने ए में देखा है वन टू थ्री, बी में one two four six, one two four. तो पहली कंडीशन में मेरा ए सबसेट ऑफ बी है क्या, ए सबसेट ऑफ बी है क्या? नहीं है, क्योंकि मैंने देखा है कि मेरा यहाँ पे थ्री मिसिंग है, तो ए सबसेट ऑफ बी नहीं है। और सेकंड कंडीशन देखते हैं, क्या अपन ने तीन कंडीशन बोली है, one two three, B subset of A है क्या? नहीं है। Third condition A equal to B है क्या, ए इक्वल टू बी है क्या? नहीं है। मतलब तीनों मेरे निगेटिव आ रहा है, मतलब ये मेरा क्या है, ये मेरा कंपेटेबल सेट नहीं है। तो पहला क्या बोलेंगे अपन, जो ए है ये A and B are comparable का इनकम्पेरेबल, अपोजिट इनकम्पेरेबल। लेकिन अपन क्या बी एंड सी को देखते हैं, तो मेरा क्या है यहाँ पे सी सबसेट ऑफ बी है, मतलब सी में क्या है मेरा वन टू फोर, यहाँ पर भी one two four and six extra है, मतलब ये मेरा, मेरा क्या है इसका सबसेट है। तो अपना क्या कंडीशन, ए कोई भी इनमें से सर्टिफाई हो जाए मतलब ये मेरा कंपेरेबल है, तो इसको बोलेंगे A and B are comparable set. अभी इसमें अपन लास्ट देखते हैं universal set. So universal set नाम से ही समझ में आ रहा है, यूनिवर्स, यूनिवर्सल मतलब एवरीथिंग। तो इसको किससे रिप्रेजेंट करते हैं, हमेशा जो करते हैं अपन डिनोटेड बाय यू। हमेशा जो यूनिवर्सल सेट रहेगा मोस्टली आपको दिखेगा आपका कैपिटल यू से डिफाइन करते हैं। तो मैं बोल रहा हूँ कि एक मैं यूनिवर्सल सेट बनाता हूँ यू, जहाँ पे मैं कुछ एलिमेंट रखता हूँ, मैं बोलता हूँ one two three four five six up to eight तक लेके जाता हूँ। ये मेरा क्या हो गया यूनिवर्सल सेट में बोल रहा हूँ। कब बोल रहा हूँ कि मेरे पास एक तीन सेट है यहाँ पे वन टू थ्री, एक बी है जहाँ पे है थ्री फोर फाइव एंड एक सी है जहाँ पे मेरा सिक्स सेवन एंड एट। तो अभी देखिए क्या हो रहा है मेरा वन टू थ्री, ये तीन एलिमेंट इसके अंदर है, three four five, three four five इसके अंदर है, six seven eight, six seven eight इसके अंदर है। मतलब जो जितने भी तीन सेट है इनके सारे एलिमेंट इसके अंदर रहेंगे। मतलब एक मेरा क्या हो गया यूनिवर्सल सेट है, मतलब जो भी उसके अंदर के जितने भी सबसेट रहेंगे स्मॉल वाले वो सारे उसके अंदर रहेंगे।
तो डेफिनेशन कहीं मैं समझूं तो क्या बोल रहा हूं मैं, a set that contain all set, मतलब मेरे पास ए बी सी तीनों इसके अंदर है। तो क्या बोल रहा है, a set that contain all set in given contents is called, in context is called the universal set and it's represented by capital U। ठीक है, तो वेरी इंपॉर्टेंट है, इस तरह के क्वेश्चन आएंगे तो ऐसे आपके मल्टीपल सेट रहेंगे, सारे के एलिमेंट इसके अंदर हैं, मतलब ये मेरा यूनिवर्सल सेट है। ठीक है, तो चलिए अपने यहाँ पे स्टॉप करते हैं। होपफुली आपको वीडियो पसंद आया हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब, शेयर एंड लाइक करना ना भूलें। Thank you, bye.